हेलो फ्रेंट्स तो आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप html यूज करके कैलकुलेटर ड्रॉ कर सकते हैं यानि की कैलकुलेटर कैसे बना सकते हैं आप html के कोड से तो उसके लिए simply आपको अपने laptop में या फिर अगर आपके पस laptop नहीं है या ओफिस का एक प्रोडक्ट है तो आपको अगर आपके laptop में पहले से इंस्टॉल लें तो आप उसे ओपन करके वहाँ पर यह कैलकुलेटर ड्रॉ कर सकते हैं यानि की कैलकुलेटर बना सकते हैं यूजिन html कोड ओके तो मैं यह notepad++ जो मेरा एप है मैं उसे open कर ली हूँ open करने के बाद देखेंगे आपकी जैसे ही आप इस एप को open करेंगे notepad++ को यहाँ पे एक option दिखाए देगा जिसका नामे new file तो इस new file पे आपको open करना है और जैसे कि हम लोग अभी जा रहे है calculator बनाने html code से तो हम file का नाम दें calculate.html यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है ना कि जब हम कोई भी html file बनाते है ना या html code लिखने के लिए कोई भी अगर हमें file की जुरत बढ़ती है तो उसका extension mention करना बहुत जरूरी होता है यानि कि calculate जो हमारा file बनेगा ना वो .html में होना चाहिए तभी हम इसे as a browser open कर सकते हैं ठीक है तो मैं अपने file का नाम calculate.html देखर के save button के click कर दूंगे ओके तो देखिए calculate.html हमारा file open हो गया है अब हम क्या करेंगे मेरे पास already code है calculator का यहाँ पर मैं लिक के time waste नहीं करना चाहती थी इसलिए मैं यह code आपको यहाँ पर paste करके दिखाते हूं यह code simply अगर आप चाहे तो इस code को copy paste कर सकते हैं अपने notepad किसी भी notepad plus plus editor में ठीक है अब वहाँ से आप इसे run कर सकते हैं एकदम जैसा कि मेरे यहाँ पर मैं आपक खारी वीडियो में जैसे calculator जो डिजाइन हुआ है और function वाइस काम कर रहे आपके भी laptop या computer में सेम इसी तरीके से काम करेगा ठीक है यहाँ पर इस file में code paste करने के बाद या लिखने के बाद simply आपको इस code को save button पर click करके save कर देना है जैसे यहाँ पर इसे save करेंगे हमारा code उस फाइल में .html जो भी फाइल हम create करेंगे उसमें save हो जाएगा अब save करने के बाद आपको पता है आपकी computer laptop या फिर आपके phone में फाइल कहां पर save हो रही है यानि कि इस फाइल का location क्या है आप अपने device के इस आप से open कर सकते है मेरा तो यहाँ पर save है जिसको मैं यहाँ पर search क करूंगे culm calculate.html जिस फाइल में हम अभी अभी code अपना paste किये थे ना लिखे थे उसी फाइल को हम अभी open करेंगे तो ठीक है तो चुकि यहाँ पर हम file का नाम .html दिये हैं इसलिए हमारे पास से option आ रहा है कि हम इससे क्या browser में open कर सकते हैं अगर हम इस file का extension .html नहीं देत हैं तो यह by default वापस से notepad में ही या notepad++ जिस भी editor में अपने code लिख रखा है उसी में open होता है इसलिए हम जब कभी html file में काम करेंगे या html अगर file हम create करेंगे तो इसका extension हम mention कर देंगे .html अब हम इस file को open करेंगे chrome में तो देखिए हमारा यह जो code था यह एक calculator draw कर दि देखते हैं यह calculator function wise काम कर रहा है कि नहीं ठीक है अब इसके लिए हम यह आपे देख लेते हैं add करके 1 2 plus 4 and equal to 16 तो हमारा calculator function wise भी काम कर रहा है और जैसा कि हमारा जो html में design हमने किया है वह design भी काम कर रहा है आप चाहें तो html code को और भी अच्छे से color padding या जो कुछ भी आ आप experiment करना चाहते हैं इस code पर कर सकते हैं तो अगर आपको यह html का code अच्छा लगा हो अगर आपको यह calculator अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को like कर दीजेगा और अपने friends के सांथ share कर दीजेगा और मेरे चैनल को भी subscribe कर लिजेगा ऐसे ही और बहुत सारे interesting वीडियो क कर दीजेगा और नहीं यह भर को कर दीजेट कर देसे हैं शोल अगर में जаг दो कर दीजेगा और मेरे आपको यह हैं तो इस नद आप